दोस्तों आज मैं बहुत खुशुर क्योंकि मैंने अभी ओम्जी टू आके देखा जो इसको डिरेट किया आमित रायन है और इसके कास्ट में है पंकस त्रिभाट यामी गोतमर अक्षाय कुमार तो को यह बता दू ओम्जी का जो फास पार था जिसमें परेश्रावाल था और ओम्जी में क्या था ओम्जी में कोट्रूम ड्राम एकदम टाइट था परेश्रावाल के अक्टिंग एकदम टाइट था और उस पर अक्षाय कुमार का जो प्रेजेंस था यहां पे भी सेम डू सेम वैसे चीज़ यामी गोतम एस मतलब विलेनिश मतलब डिफेंसिव लोयर कमाल का पंकस्तिवर्टी ने पूरा खा लिया है पंकस्तिवर्टी मनलब मैसीव और मैंने जो लास चार पाच अक्षाय कुमार का फिल्म देखा है उसमें अक्षाय कुमार मुझे इतना ज्यादा प्रभविद नहीं कहा जिसने यहां पर किया और यहां पर अक्षाय कुमार या फिर जो डायलोग दिने का तरीका बोली है, मतलब कमाल लगा, outstanding और यह जो sex education topic को पर जिस तरीक से इस movie को लिखा गया है, जिस तरीक से डायलोग लिखा गया है, जिस तरीक से पूरा plot को सजाए गया है, कहानी को सजाए गया है, मतलब मैं आपको बोलत हो, अगर आप देखने ला होगे, तो आपको कमाल का लगेगा, कमाल कमाल, मतलब एक सेकंड के मतलब, दो गंटा चालिस मीड का फिल्म मुझे लगा ही नहीं कैसे दो गंटा चालिस में निकल गया, इतना फास्ट है फिल्म दीजय में है और इस तरीए से यहां प explain to theалось कि लिखा गया राइटि अगर आपक रूटरूम डिवाइट बनाना चाहिए अपिषा था राइचिह नयूर्य एलोची अब्लोगर्पफ करना है और मक्षël चाहि और यहां पर ऐाइटिंग राइटिंग कमाल हे लिए ओधनी हे है बादर ओडियंस में जो मतलब सब क्लैपिंग कर रहे थे कमाल का लगा मुझे ओएम जी का कहान इस चीज़ के ऊपर था यहाँ पर परश्रावल का जो गार्टर था यहाँ पर पंकस्री बेटी का गेटर पूर आपोसीट किया गया है वो तो आपको टेलर की पता चल चुका है जहाँ परश्रावल का क्रैक्टर एसा था जो कि वह नास्तिक है भगवान के पर उसका कोई बिजवास नहीं है लेकिन यहां पर पंकस्ति वाइटर है वो क्रेक्टर बहुत ही आस्तिक है मदलब उसको सिर्फ भगवान ही दिखता है चारी और भगवान की पुझा करते है शीवका ही पुझा करते है लेकिन उसके लड़के के साथ एक ऐसा हासा होता है कि वो अपने आप पर ही क्वेश्चन उठाता है तो यह जो चीज सजाए गया है मुझे कमाल का लगा और कुछ-कुछ डायलोग से और खासकर के सौंग्स मुझे बोला कमाल का है डिरेक्शन आमी तरह का डिरेक्शन मुझे बहुत ही अच्छा लगा मतलब कमाल का लगा और ज पहले मैंने बहुत सारे मुवी में देखा हूं बहुत सारे सीरीज में देखा हूं लेकिन इतना ज्यादा मलब प्रभावीत इतना ज्यादा आच्छा प्रफर्मेंस नहीं देखा यहां पर आमी गोटम ने एक एक ऐक ऐसा डालोग डिलिवरी करते है मंला आपको लेगा कि यामीगो तम एकदम मलब थेस प्यान एक्टिंग कर रहा है, ऐसे एक्टिंग कर रहा है, आमीगो तम और एक बाद अच्छा था कि OMG का स्क्रीन प्ले बहुत ही टाइट है, तो मैं सुझ रहा था OMG का स्क्रीन पर टाइट होगा कि नहीं, क्योंकि कोटरूम डाम मैंने जो पहले ही बोला, स्क्रीन पर टाइट होना चाहिए, अकर स्क्रीन पर टाइट नहीं होता है, तो वो एक फॉल्टी चीज हो जाता है, क्योंकि कोटरूम डाम आप बना रहे हो, अगर आप पर स्क्रीन पर नहीं है, आपको ओडियंस को अगर आप इंगे किया गया है काफी अच्छा लगा मुझे और अक्षा कॉन है मतलब जब जब प्रिजेंस आता है वह ऐसे डालग देते हैं और तब तब बीजे में से बसता रहता है सीन अलगी एलिवेट हो जाता है जो कि मुझे कामाल का लगा मतलब आउटस्टेंडिंग और सब कुछ इस मुझी में एकदम पर्फेक्ट था और अगर आपका ओएमजटू देखने का प्लैन है तो जाए जाके देखिए मिस मत कीजिए इसको अगर आप ओएमजटू देख च